यादेवी सरवधूतेशू लक्षमीरू पेनसन्सिता नमस्तस्यी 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 नमोनमहा मैं इस समय आइसलेंड के ग्राइंड कैनियन्स की तरफ आया हुआ हूँ और यहाँ पर बड़ी भीशन ठंड है मैंने तीन टोपियां, दो जाकेट्स, दो कार्डिगन्स, वॉर्मर्स, दो ब्लव्स, तीन जुराव, वाटर पूफ शूज पहने वे हैं आप सोच सकते हैं ठंड का प्रकोप कैसा होगा बड़ी निर्मन नदी कैनियन्स से आ रही है सामने आख देख पा रहे हैं ग्राइंड कैनियन्स और मध्य से ये बड़ी सुन्दर नदीया अवगाहित हो रही है आप सब को यहाँ से मैं फिर स्मृति कराऊं 22 सेप्टेंबर से 21 रात को अमेरिका पहुंचूंगा 8 बजे गोजन अट्लांटिक से और 22 को सबसे पहले हनुमान 40 का पाठ शुरू होगा 23 को दुद्राबिशेख होगा मंगल बुधवार को सुन्दरकांड होगा सौमी जी महराज की रामायन से और फिर वीरवार को विश्नु साह स्रणाम का पाठ होगा शुकरवार को फिर से सुन्दरकांड जी का पाठ और फिर भक्ति प्रकाश जी के पाठ और 2 अक्तूबर को शुराम शर्णाम में पुज़ गुर्देव का जन्म दिवस मनाया जाएगा 3 अक्तूबर से एतेहासिक आनन्दा का कारिकरम शुरू होने वाला है जिस कारिकरम में पहली बार मा भगवती जगदंबिका मा जंडे वाली मा सरस्वती मा काली की अनुपम स्थापना होगी प्रतिद्वस रोज हवन होगा हवन के तुरंत बाद शुर्म देवी भागवत की कथा होगी भागवत की कथा के साथ-साथ मा की रसोई की थाली रोज लगेगी आप अखंड जोत में घी की सेवा नित्य कर सकते हैं पुश्पों की सेवा नित्य कर सकते हैं मा के भव्य अलोटिक शंगार बनके आ रहे हैं आप उन दश रंगारों की भी सेवा कर सकते। आप मा भगवती के रोज कथा के बाद रसोई की ठाली का भोग, मा का गर्भा, मा की आरती, भव्यारती जो अनुपम आरती शक्तिपीठों में होती है। ऐसी अनुपम आरती आप आनंदा के प्रांगन में अनुपम करेंगे। मेरा तारीक को गुर्बानी का किरतन होगा। और चौदा को मुझे अरजंटीना के लिए प्रस्थान करना है। तीन दिन के लिए पहले स्पानिश प्रवचन के लिए। जुड़े रहिए, देखते रहिए। हम ग्रांड कैनियन्स पर जाने वाले हैं। वो उपर जहां आईए मेरे साथ चलें, मेरे पीछे-पीछे और बड़े भावार प्रेम सहिद आप देखते रहिए। यह अरम निद्रश आप देख पा रहे हैं। यह डाडियों के काफले जो ग्रांड कैनियन्स की यातरा करने के लिए आए हुए हैं। आए मेरे हैं। यह ब比 बागने हैं। तह फड़े हैं। यह अटरे लिए की यह व Лएव मेरे ओ लिए यह मेरा हैं। with all of the people, so that everyone can be a part of our Iceland trip. We will be live again shortly from this beautiful, beautiful view in Iceland.